ये क्वेश्चन जेईई एडवांस 2018 के पेपर टू का है और जैसा दिख रहा है शक्ल से और तुम्हें जैसा कि दिख गया होगा थंबनेल पर कि नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर्स की काउंटिंग है, number of optically active isomers, stereoisomers की काउंटिंग है। तो इस क्वेश्चन में जो एक्चुअल, एक्चुअल क्वेश्चन है वो यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं। आपको लग रहा होगा total number of optical isomers count करना है तो यार वही क्वेश्चन हो गया, नहीं, एक्चुअल क्वेश्चन इस पार्ट में है। यहाँ पर जो आप वेज पार्ट देख रहे हो और ये जो आप करली पार्ट देख रहे हो या डैश के रूप में जो काम करने वाला है, एक्चुअली इन्होंने इसको मीनिंग दे दिया है और जितने भी total number of stereoisomers निकल सकते हैं उसमें से आपको पहले छट्टी करनी पड़ेगी, आपको कट डाउन करने पड़ेंगे नंबर्स को। और कई सारे लोग इसको <laughs> बड़े छोटे तरीके से बना लेते हैं, बट छोटे तरीके से बनाने पर सारी बातें नहीं समझ में आएँगी। आप अगर इंटरनेट पे सॉल्यूशन अगर सर्च करोगे इस क्वेश्चन का तो लोगों ने अलग-अलग तरीके से सॉल्यूशन दिए हुए, बट मैं इसको इसलिए डिस्कस करना चाहता हूँ क्योंकि तुम्हें अप्रोच समझ में आएगा कि किस तरह से जेईई एडवांस तुम्हारे यूजुअल थॉट प्रोसेस को ब्रेक करना चाहता है और तुम्हें झटके देना चाहता है। ये चेक करना चाहते हैं वो कि अगर तुम्हारे सामने नई सिचुएशन आती है तो तुम जो भी नॉलेज होती है उसको अप्लाई कैसे करते हो, कर भी पाते हो या नहीं कर पाते हो। तो आप अगर इस क्वेश्चन को पढ़ोगे तो पहले तो गिवन कंपाउंड एक्स की जगह पर ये थोड़ा अच्छी लैंग्वेज यूज कर सकते थे, कह सकते थे for a, uh, for a given condition, for a given structure, ऐसी कुछ बात बोल सकते थे जो कि ज्यादा बेटर लैंग्वेज होती, क्योंकि इसमें बहुत सारे इसके स्टीरियो आइसोमर्स खुद ही बनने वाले हैं। तो कोई एग्जैक्ट कंपाउंड तो ये है नहीं, बट ये प्रेजेंट करने वाला है ढेर सारे स्टीरियो आइसोमर्स को। ढेर सारे स्टीरियो आइसोमर्स हमें यहाँ से सोचने हैं। यहाँ पर जो वेरिएशन दिए गए हैं, जैसे आप अगर पढ़ोगे इन दोनों स्टेटमेंट को तो आप देख रहे हो वेज के बारे में क्या लाइन बोली गई है, this type of bond indicates that the configuration at the specific carbon, specific carbon पर जहाँ पर के आपने, अ, कर ली या जो आप कह सकते हो कि वेज के अलावा जो नोटेशन आपको दिखाई दे रहा है, तो वेज वाला जो नोटेशन है उसके बारे में इन्होंने बोला है कि जहाँ कहीं पर भी ये वेज नोटेशन लगा जैसे स्पेसिफिक कार्बन पर या इससे जुड़ा हुआ जो भी स्पेसिफिक डबल बॉन्ड है वो फिक्स्ड है। तो configuration at the specific carbon and the geometry of the double bond is fixed. This type of bond indicates that the configuration at the specific carbon and the geometry of the double bond is not fixed. तो ये करली वाला जो है वो फिक्स नहीं है, आपको यहीं पर चेंजेस करने और चेंजेस कर करके जितने भी डिफरेंट टाइप के स्टीरियो आइसोमर्स बन सकते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव स्टीरियो आइसोमर्स बन सकते हैं, उनके बारे में सोचना है। तो अभी चेंजेस आपको सिर्फ और सिर्फ इस कायरल कार्बन पे करने हैं, इस कायरल कार्बन पर करने हैं। और ऑब्वियसली आपको जो ये लाइन बोली गई है, जैसे स्पेसिफिक कार्बन की बात नहीं की गई है, geometry of the double bond की भी बात की गई है। तो डबल बॉन्ड की ज्योमेट्री यानी कि आप इस डबल बॉन्ड को सिस और ट्रांस दोनों फॉर्म में रख करके सोचेंगे, राइट। और इसे छेड़छाड़ नहीं करेंगे, कुछ नहीं कर सकते इनको। पता है इससे क्या समझ में आया? एक बात तो आपको फटाफट समझ जानी है, अगर इस वेज पार्ट को, वेज पोजीशंस को अगर आप चेंज नहीं करने वाले तो that means के इनैंशियोमर्स नहीं सोचने। जितने भी ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल्स आप बनाने वाले हैं यहाँ पर चेंजेस करके उनके इनैंशियोमर्स मत सोचने लगना, because के इनैंशियोमर्स की अगर बात करोगे तो हर जगह जहाँ पर आर कॉन्फ़िगरेशन उसका एस बनेगा, एस कॉन्फ़िगरेशन का आर बनेगा, राइट। ये होने वाला है। तो इंडिकेट कर दिया इन्होंने पहले ही कि आप तो ऑप्टिकली एक्टिव स्टीरियो आइसोमर निकालने जाएँगे, लेकिन आपको ये इमेजिन करना है कि ये सारे फिक्स्ड हैं, तो that means कि भैया सिर्फ और सिर्फ हमें डायस्टीरियोमर्स ही डिस्कस करने हैं, हमें ऑप्टिकली एक्टिव डायस्टीरियोमर्स डिस्कस करने हैं, बेसिकली इनैंशियोमर डिस्कस नहीं करने हैं, ऑप्टिकली एक्टिव डायस्टीरियोमर्स डिस्कस करने हैं। तो क्योंकि ये पार्ट फिक्स्ड है, अगर वो फिक्स नहीं होता तो हम इनैंशियोमर भी काउंट करते, because के वो मिरर इमेजेस में वो चेंज कर जाते, राइट। तो अब चूँकि डायस्टीरियोमर्स मुझे काउंट करने हैं तो सिर्फ मुझे फोकस यहाँ पर करना है। तो अगर मैं इस कायरल कार्बन पर फोकस करूँ, इस ज्योमेट्रिकल जोन पर फोकस करूँ और इस कायरल कार्बन पर फोकस करूँ, तो बेसिकली मेरे पास तीन स्टीरियो जोन है, जिससे टोटल हमारे पास टू टू द पावर थ्री यानी कि एट डिफरेंट स्टीरियो आइसोमर्स प्रोड्यूस हो सकते हैं। लेकिन एक ऐसा स्टीरियो आइसोमर होगा जिसमें कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर आप एग्जैक्टली वेज बनाएँगे और यहाँ पर भी एग्जैक्टली वेज बनाएँगे। ऐसे केस में ये ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट बिल्कुल एक दूसरे के मिरर इमेज के रूप में दिखाई देने वाले हैं, और ये हो जाएगा मीजो आइसोमर। चूँकि क्वेश्चन ने आपको एग्जैक्टली बोला है ऑप्टिकली एक्टिव स्टीरियो आइसोमर्स काउंट करने के लिए, और हमने तो पहले ही डिकोड कर लिया है कि इन्होंने बेसिकली जो स्टीरियो आइसोमर्स की बात बोली है वो स्टीरियो आइसोमर एक्चुअली सिर्फ और सिर्फ डायस्टीरियोमर है। तो आपको डायस्टीरियोमर्स ही काउंट करने हैं और वो डायस्टीरियोमर्स भी क्या होने चाहिए, ऑप्टिकली एक्टिव। सो एक जो ऑप्टिकली इनएक्टिव बनेगा जिसमें स्पेसिफिकली ये कॉन्फ़िगरेशन आएगी कि यहाँ पर भी वेज होगा और यहाँ पर भी वेज होगा, उसे माइनस करेंगे तो टोटल आंसर सेवन आएगा। और जैसे मैंने बोला जो भी सेवन है वो ऑप्टिकली एक्टिव है और उनके भी इनैंशियोमर होंगे, तो टोटल फोर्टीन नहीं काउंट कर देना है। ये वो क्वेश्चन है जिसको कि एक्चुअली सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट स्टूडेंट सही कर पाए। अगर आप जेईई एडवांस का डेटा देखेंगे दो हज़ार अठारह का, तो एक्चुअली ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट ने इसे टच किया था। प्रिसाइसली बोले तो eighty nine point nine percent के आसपास स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन को टच किया था, ये सोच करके ये तो बन ही जाएगा, करने ही क्या इसमें। लेकिन जो भी नाइन्टी परसेंट के आसपास स्टूडेंट्स ने अ, इन्हें अटेम्प्ट किया, उसमें से पाँच परसेंट स्टूडेंट ही सही कर पाए थे, सही आंसर निकाल पाए थे। ये तो हो गया शॉर्टकट मेथड, बट अगर आप इसे थोड़ा एनालिटिकली करके देखना चाहते हो, अपने आप को समझाना चाहते हो, तो आपने क्या कर देना है कि यहाँ पर नंबरिंग कर दो, इन दोनों कायरल कार्बन के लिए नंबरिंग कर दो, और ये जो ज्योमेट्रिकल जोन है एक बार इसे ट्रांस पर रखो और एक बार इसे सिस पर रखो।
तो जब आप ट्रांस पर रखोगे तो फर्स्ट वाले कार्बन को आप वेज पर रख सकते हो, साइमल्टेनियसली आप जो सेकंड वाला कार्बन है उसको भी वेज पर रख सकते हो। एक बार फर्स्ट वाले कार्बन को आप वेज पर रख करके सेकंड वाले को डैश पर रख सकते हो, और एक बार आप दोनों को ही डैश पर रख सकते हो, राइट? हम्म, हाँ, डैश पर रख सकते हो। और ऐसा भी कर सकते हो कि इसे एक बार आप डैश पर रखो और इसे किस पर रखो, इसे वेज पर रखो। तो चार यहां से बनेंगे ट्रांस वाले में, एग्जैक्टली ऐसे ही चार यहां पर सिस में बनेंगे। लेकिन ये जो आपको वेज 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 वेज, हाँ ये वाला जो आपको दिखाई दे रहा है ट्रांस में वेज, वो एग्जैक्टली ऊपर भी है और उसी से हमने मीजो बनाया था, राइट, बीच में प्लेन ऑफ सिमेट्री वाला। तो यही जो है हमारा मीजो बन जाएगा और ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। सो that is why इस एक को माइनस करेंगे, अदरवाइज ट्रांस में चार, सिस में चार बनेंगे, चार चार आठ बनेंगे, जिसे हम शॉर्ट में ऐसे निकाल रहे थे। ये तरीका हो गया एनालिटिकली निकालने का। अगर बात की जाए कि क्वेश्चन में स्टूडेंट्स ने गलती क्यों की, तो मोस्टली क्या होता है कि नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स की काउंटिंग जब होती है तो ऑलरेडी कॉन्फिडेंस गिरा हुआ रहता है। तो वो गिरे हुए कॉन्फिडेंस के साथ जब आप किसी क्वेश्चन को बनाने जाते हैं 50-50 वाले माइंडसेट में, तो 90% तो चांस यही होता है कि आप गलत करोगे। सो that is why कि गलतियां हुई। वैसे क्वेश्चन मुश्किल नहीं था, बहुत प्यार से क्वेश्चन को एनालिटिकल बना दिया गया था, ढेर सारी बातें बोल दी गई थी, वेरिएशन डाल दिए गए थे। जैसा मैंने बोला कि इस तरह के क्वेश्चन काफी सारे हम बनाते हैं अच्छे बुक्स में, अच्छे मटेरियल में, कि एक जगह कॉन्फ़िगरेशन को फिक्स कर दिया जाता है, तो उससे अगर आपको पहले से आइडिया था तो आप समझ जाते कि अच्छा डायस्टीरियोमेरिक रिलेशन पर ही बातें कर रहे हैं, क्योंकि इनएंशियोमर हम ले ही नहीं पाएंगे क्योंकि आपने कॉन्फ़िगरेशन फिक्स कर दिया। फिक्स्ड कॉन्फ़िगरेशन वाले क्वेश्चन में करना ही यही होता है, डायस्टीरियोमर ही काउंट करने होते हैं। सो I hope that कि इस क्वेश्चन से बहुत सारी चीजें आपकी क्लियर हुई होंगी, समझ में आ रहा होगा आपको कि क्यों 5% स्टूडेंट्स ही इसको बना पाए, राइट। All the best.